नमस्कार। लाइफ में इन दो चीजों को हमेशा कमाना सीखना, मांगना मत सीखना। बिल्कुल मैं फैक्ट बात कर रहा हूं, और वो दो चीज बहुत इंपॉर्टेंट चीज है और हर इंसान मांगने की कोशिश करता है, और जो नहीं देता है ना, नाराज होता है मन ही मन। सामने वाले से नाराज होगा, अपने आप से भी नाराज होगा, और सामने वाले से ईर्ष्या करेगा। Why? This is not right, because you are not deserve this things. If you are a deserve, you can get. आप इस, जिस चीज को डिजर्व नहीं करते उस चीज के लिए नाराज क्यों होते हो? ये दो चीज कभी मांगने की नहीं होती है, ये दो चीज हमेशा कमाई जाती है, और जो कमाता है ना उसको लोग आगे चल के ये दो चीजें देते हैं, और जो नहीं कमाते हैं बस मन ही मन नाराज होते रहते हैं कि उसने मेरे को क्यों नहीं दी, उसने मेरे को ये देना चाहिए था, और अपने आप से नाराज होंगे, सामने वाले से नाराज होंगे, अपने परिवार से नाराज होंगे, सबसे होंगे। यह आपकी सबसे बड़ी मूर्खता है। और वो दो चीज क्या है आज मैं आपको फैक्ट के साथ में बताऊंगा। नंबर वन, इज्जत। इज्जत कभी मांगी नहीं जाती है, इज्जत को कमाया जाता है। फॉर एग्जाम्पल, आप किसी फंक्शन में गए, आप किसी बर्थडे पार्टी में गए, या आप किसी शादी में गए, या आप किसी सामाजिक फंक्शन में गए, आप गए, आपको बुलाया, आप भी पहुंचे हैं, दूसरे और भी पहुंचे, लेकिन आपको वहां पर रिस्पेक्ट कम मिल रही है। सामने वाला कोई आया, अच्छा पैसे वाला आया हो, या अच्छा जॉब करता हो, या अच्छी पोजीशन पे आया हो, वो आया, उसको अच्छी इज्जत मिलती है, आपको मिलती है, लो आइए आइए बैठिए, उसके आगे पीछे घूमते हैं और सब उनको नमस्कार वगैरह सब बिठाने की कोशिश करते हैं। और आपको एक बार हाँ आइए बैठिए, फिर आप पानी पी रहे हो, कुछ कह रहे हो, आपको पूछते ही। अब आप ये सब देखते हो तो मन ही मन आपके अंदर जलन होती है। एक तो उससे होती है जिस रिश्तेदार ने आपको बुलाया फंक्शन में कि यार क्या यार साला हमेशा इन लोगों को महत्व देता है, हम जैसे छोटे लोगों को तो महत्व देता ही नहीं है, और उनका आगे पीछे घूमता है और उनको करता है, हमको तो हमारी कोई वैल्यू नहीं है, हम ऐसे ही फंक्शन में आए। मन ही मन मन ही मन कुंठित होते रहते हैं। और एक और दूसरी भावना पैदा होगी सामने वाले का, जो सामने वाला आया ना उसकी अच्छी इज्जत हो रही है, अच्छी आवभगत हो रही है, उससे भी जलन होगी। ओहो ये आज वहां पहुंच गया इसलिए लोग इसकी ऐसी बातें करें, आज इसको इतनी वैल्यू इसलिए दे रहे हैं। What is this? What are you talking a nonsense?
वो इज्जत उसने कमाई है, इसलिए सामने वाले उनको इज्जत दे रहे हैं, ऑनर दे रहे हैं। आपने क्या इज्जत कमाई है जो अपने आप को दोष दे रहे हो और सामने वाले को दोष दे रहे हो और जिसको इज्जत मिल रही है उसको भी दोष दे रहे हो? इज्जत कभी मांगने से नहीं मिलती है। You have to create honour, then you can get honour from people, otherwise you can't get honour from people. इज्जत को हमेशा कमाना सीखना। अगर सामने वाले को इज्जत मिल रही तो देखिए, नोट करिए कि उसे इज्जत किस वजह से मिल रही, क्या कारण है, क्या खूबी है, क्या क्वालिटीज है कि वह इज्जत पा रहा है लोगों से। यह नहीं कि आप सामने वाले से भी जल रहे हो जो इज्जत दे रहा है और जो इज्जत पा रहा है उससे भी जल रहे हो। नो, नेवर, ऐसा मत करना। ऐसा करोगे तो आपकी सबसे बड़ी मूर्खता साबित होगी। उसे जिस कारण से इज्जत मिल रही है उसे तो आप भी अपने अंदर कुछ तो क्वालिटीज क्रिएट करिए, कुछ तो ऐसी आदतें रखिए अपने अंदर के लोग जहां जाए लोग आपकी इज्जत करें, लोग आपके आगे पीछे घूमें और लोग आपको सम्मान दे। कुछ ऐसा करके दिखाएं अपने अंदर, समाज को करके दिखाए, कुछ रिश्तेदारी में करके दिखाए और अपना वर्क प्लेस में करके दिखाए, कुछ ऐसा कि लोग आपकी इज्जत करें। ऐसा करें कि आपको कभी इज्जत मांगनी ना पड़े, आगे चलकर लोग आपको रेस्पेक्ट दे। ऐसा करें। इज्जत को कभी मांगना मत, इज्जत को हमेशा कमाना। सेकंड, पैसा। लाइफ में पैसा भी किसी से मांगना मत, पैसे को कमाना सीखना। हाँ ठीक है, आप पैसा कमा रहे हो, सब कुछ कर रहे हो, अच्छे अच्छे बिजनेसमैन को भी पैसे की जरूरत पड़ती है, आपको भी घर में कोई मिस हैपनिंग हो गई या किसी सडनली आपको पैसे की जरूरत पड़ी तो आप मांग सकते हो, बट टाइमली वापस सामने वाले को पैसे लौटाएं। पैसे की जरूरत पड़ी है तो कोई बात नहीं, आप यूज करिए, जैसे ही पैसे आए सामने वाले को लौटा दे। यूं नहीं कि पैसे पड़े और आज दे रहा हूं, कल दे रहा हूं, परसों दे रहा हूं, सामने वालों को टरकाना है, ऐसा कभी मत करना। जितना कोशिश तो यह रखना कि सामने वाले से पैसे मांगने की जरूरत ना पड़े, और जब भी कभी मांगो तो समय पर उसको पैसे लौटाना। अपने आप में, अपने अंदर में ऐसी क्वालिटीज पैदा करना कि लोग, अगर आपको पैसे की भी जरूरत पड़े तो लोग आगे चलकर बोले आपको कि कितने पैसे की जरूरत है, मैं आपको दूंगा। यह क्वालिटी अपने अंदर पैदा करना। सामने वाला आके बोलेगा, यूं नहीं कि तुम मांग रहे हो लाख रुपए मांग रहे हो तो वो कहेगा यार नहीं अभी तो नहीं यार, पचास हजार, दस हजार, बीस हजार लेके जाओ। ऐसी क्वालिटीज अपने अंदर मत रखना। क्वालिटीज ऐसी रखना है, अगर आप लाख मांगो तो लोग आपको दो लाख दे आगे चलकर बोले कि यार कितने चाहिए, ले जा, तेरे लिए क्या कम कमी है, किस बात की तेरे लिए मनाही है। क्वालिटी तो यह होनी चाहिए आपके अंदर।
तो ये दो बातें अपने अंदर जरूर नोट कर लेना अगर आपको लाइफ में आगे बढ़ना है या लाइफ में अपनी पर्सनालिटी को डेवलप करना है तो। ये कभी किसी से मत मांगना, इज्जत और पैसा इनको हमेशा कमाना सीखना।